तो अब हमरे मन देख लेली दूगो फसल कतारी और कपास कर बारे में। अब हमरे मन देखब आलू कर बारे में। तो आलू कर खेती कर तैयारी का लखे करल जाए। दोमट या कि बलुई दोमट माटी जेकर में जैविक पदार्थ मन अधिका रहे उखे आलू कर खेती ले चुने के चाहिए। 10 टन प्रति हेक्टर कर दर से गोबर कर सड़ल माइंद के भूमि में डाल देवें। 3 धाव जोत के माटी के भुरभुरा बनाए देवें। इके बुने कर बेरा का है, इके बुने कर सबसे बेस बेरा अक्टूबर कर आखिरी हफ्ता से नवंबर कर पहिल हफ्ता तक रहे। बिहिन कर दर, इकर बिहिन दर 25 से 30 ग्राम आकार कर अकवाल आलू कंदा के 30 किलोमीटर प्रति हेक्टर में लगाए देख चाहिए। पौधा मन कर दूरी, दर से दर कर दूरी 50 सेंटीमीटर और कंदा से कंदा कर दूरी 20 सेंटीमीटर रह चाहिए। इकर उर्वरक कर मात्रा 150 अनुपात 80 अनुपात 120 अनुपात 24 किलोग्राम NPKS प्रति हेक्टर में डाले चाहिए। अब इकर अलावे और कौन कौन सा उर्वरक कर प्रयोग करबे। पहिल है यूरिया, बुनेक बेरा इके कितना डाले चाहिए। इकर अलावे औरो उर्वरक मनक प्रयोग होल, जैसे DAP, बुनेक बेरा इके डाले चाहिए 176 किलोग्राम प्रति हेक्टर में और म्यूरेट ऑफ पोटास के बुनेक बेरा डाले चाहिए 40 किलोग्राम प्रति हेक्टर कर हिसाब से। पटाएक, भाई आलू रोई भी तो के पटाए को है। तो आलू रोपल पाछे 4 से 5 दिनक बादे पहिल पटौनी करे चाहिए। उकर बादे हरेक 8 से 10 दिन कर बीच में हलुक हलुक पटाए देवें। माटी चघाए, रोपनी कर 25 से 30 दिनक बादे माटी के भुरभुरा कर के नेत्रजन कर बाँचल मात्रा के मिसाए के पौधा में माटी चघाए देवें। अब पौधा कर संरक्षण, इकरो में पिलवा मन लागे ना तो ओकर संरक्षण रोरे कैसे करब। पिलवा प्रबंधन, इकर में पिलवा लागत है लाही, बाढ़ल और छुआ दुयो पिलवा पतई कर रस चूस लेल, जेकर से पौधा कमजोर हो जाए, पतई मन टेढ़ा मेढ़ा हो जाए। ई पिलवा बीमारी के पसरायक वाला होल। इकर नियंत्रण मिथाइल डिमेटॉन 1.0 लीटर प्रति हेक्टर पानी में मिसा कर के या कि इमिडाक्लोप्रिड 500 मिलीलीटर प्रति हेक्टर छिड़काव करे जरूरी है। इकर बीमारी और रोकथाम, बीमारी है अगेती अंगमारी, पतई मन में छोटका छोटका फीका भूरा चमके वाला धब्बा बन जाए। हेठे कर पतई हेठे कर पतई संक्रमित हो जायल और बीमारी ऊपरे बटे बाढ़े लागेल। सूखल मौसम में धब्बा कड़ा हो जायल और पतई मन घुंघेज के गिर जायल। पछेती अंगमारी पतई मन कर आरा बटे भूरा धब्बा शुरू होए के पौधा कर औरोहो बटे पसेर जायल। यदि इसनेहे स्थिति बनल रहे तो गोटा पौधा नाश हो जायल। इकर प्रबंधन का लेखे करल जाए। पहिल तरीका है बुने कर पहले आलू कर बिहिन के मैट लैकिजल कर शून्य दशमलव पंद्रह प्रतिशत घोल में डुबाए देवें। दूसर है रिडोमिल एम जेड शून्य दशमलव पंद्रह प्रतिशत कर घोल कर छिड़काव दो से तीन धाव कर देवें। और बीमारी है काली रूप या कि ब्लैक स्कर्फ। कंदा ऊपरे भूरा करिया या कि पपड़ी छोट बड़ आकार कर मिलेल। ई बीमारी कर मुद चिन्हा एहे आहे। इकर प्रबंधन प्रबंधन में जे बढ़िया आलू कर बिहिन है सेखे लगाए चाहिए। दोसर है बिहिन के कार्बेंडाजिम कर शून्य दशमलव एक प्रतिशत या कि बोरक अम्ल शून्य दशमलव शून्य तीन प्रतिशत घोल से दवाई कर लेवें। खेत में करंज या कि नीम या कि अरंडी या कि महुआ कर खरी के डाल देवें। दोसर बीमारी है पत्ती मुड़ल या कि लीफ रोल। पतई मनक मधे से सिरा कर ऊपरे बटे मुड़ जायल। इकर यह चिन्ह है। इसन पतई मन मोट और भंगुर होए के और छुले इमनक उत्तक टूटेक लागेल। इहे मन इकर बीमारी बढ़ैया पिलवा मन होएन। इकर प्रबंधन पहिल का उपाय है स्वस्थ और प्रमाणित आलू के बुने के चाहिए। देखो भाई घरी घरी यह बात कहल जाथे कि रौरे मन जखन आलू के बुने जखन आलू कर बिहिन लगाए तो बढ़िया और प्रमाणित उन्नत आलू के लगाए देवें। इकर से रौरे मन के फायदा ई मिली उकर में बीमारी कम हुई और रौरे मन के उकर चिंता फिकिर कम रही। चलो दोसर उपाय है बीमार पड़ल पौधा के आलू समेत उखराए के फेंक देवें। उसन पौधा के रखले कोई फायदा नहीं, काहे कि उसन पौधा कर रहले उकर जे बीमारी है दूसरो पौधा में पसर जाए। सेहे लगिन इसन पौधा के उखराए के फेंक देवें। तीसर है सर्वांगी पिलवा नासी कर छिड़काव करें, माने कि जितना पिलवा नासी दवाई मन है से मन कर छिड़काव करें। पाला से सुरक्षा ऐदका जाड़ रहले फसिल के पटाए देल पाला कर असर कम होयल। फसिल कर कोड़ाई आलू पौधा कर पतई मन जखन पियर हो जायल तापमान बढ़े कर आगे है कोड़नी कर लेक चाहिए। कोड़ाई करल बादे छप्पर वाला घर में आलू गोछा कर ढेर बनाए के रख देवें। भंडारण देखो भाई भंडारण में हमरे मन एहो बताब कि रोरे के कौन आलू के राखे है कौन आलू के खाए है। तो 50 ग्राम से ऊपरे और 30 ग्राम से कम आकार वाला जे कंदा रहे से के खाए में प्रयोग करें।
30 से 50 ग्राम कर मधे कर आलू के 50 किलोग्राम वाला बोरा में भर के मार्च कर आखिरी तक शीतगृह में पहुंचा देवें। तो चलो आलू कर खेती कर ली, आलू कर बढ़िया बढ़िया जानकारी ले ली और इकर लाभ मिललक, फायदा मिललक।